हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं Himangni राहंगडाले आप सभी का स्वागत करती हूँ Inspire Academy Balaghat में। बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं cell the structure of life, cell the unit of life, जिसमें हमारा बेटा आज फोर्थ लेक्चर है, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं किसके बारे में, सेल मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने यूकैरियोटिक सेल के बारे में देखा था और सेल वॉल का स्ट्रक्चर देखा था, किसकी बनी होती है सेल वॉल और इसका क्या फंक्शन होता है। सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है बेटा जो मेम्ब्रेन का आवरण होता है, जो मेम्ब्रेन का आवरण होता है, जैसे कि हमने देखा था कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में जो आवरण होता है वो क्या होता है, एक तो सेल मेम्ब्रेन होता है, सेल मेम्ब्रेन के ऊपर क्या पाया जाता है बेटा, सेल वॉल पाया जाता है। सेल वॉल के ऊपर क्या पाई जाती है, मिडिल लेमिला पाई जाती है। इन सब में, इन सब में जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो होता है बच्चा सेल मेम्ब्रेन, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन ही सबसे ज्यादा क्या करती है, एक कोशिका से दूसरे कोशिका तक संबंध स्थापित करने में मदद करती है। ठीक है, तो हम लोगों को आज पढ़ना है क्या, सेल मेम्ब्रेन। तो चलिए कॉपी और पेन लेके बिल्कुल रेडी हो जाइए और आप मेरे साथ पढ़ेंगे सेल मेम्ब्रेन। तो स्टार्ट करते हैं बेटा, क्या, सेल मेम्ब्रेन। और ये आपके सामने क्या है, सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर बना हुआ है, किस तरीके से सेल मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, किस तरीके से सेल मेम्ब्रेन होता है, कैसा दिखता है। जो कोशिका को हम देख भी नहीं सकते हैं उस कोशिका की जो झिल्ली होती है वो ही कितनी सुंदर तरीके से अरेंज होती है, कितनी अच्छी दिखाई देती है और कितनी मोटी होती है। आप देख सक रहे हो कितने अच्छे से अरेंज है, है ना। तो ये है हमारी सेल मेम्ब्रेन। ठीक है, तो देखते हैं कि ये जो सेल मेम्ब्रेन है इसका स्ट्रक्चर जो हमारे सामने दिखाई दे रहा है, इनमें कौन से कौन से न्यूट्रिएंट्स से बना हुआ है, कौन से कौन से पदार्थों से बना हुआ मेम्ब्रेन होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किसके बारे में बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन, सॉरी किसके बारे में, सेल मेम्ब्रेन। तो चलिए सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन या इसी को हम बोलते हैं बेटा क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसी को क्या कहा जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्यों कहा जाता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन? इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहने का उद्देश्य यह है बेटा, क्योंकि जो सेल के अंदर जो लिक्विड भरा होता है, जिसको हम कोशिका द्रव्य कहते हैं, वो प्लाज्मा के जैसे होता है। मतलब कि एकदम लिक्विड भी नहीं होता है और सॉलिड भी नहीं होता है, बीच वाली अवस्था होती है। तो वो क्या होता है, एकदम प्लाज्मा जैसे। बीच वाली अवस्था क्या होती है, पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है, प्लाज्मा अवस्था।
ठीक है, तो वो प्लाज्मा के रूप में होता है ना, तो ठोस रहता है और ना ही द्रव होता है, इसके बीच का होता है। तो चूंकि बीच वाला <coughs> जो भाग है वो क्या है, प्लाज्मा है, तो प्लाज्मा को जो चारों तरफ से घेर रही है उस मेम्ब्रेन को बोलेंगे क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और चूंकि कोशिका को घेर रही है इसलिए हम क्या बोलते हैं उसको, क्या नाम दिए, कोशिका झिल्ली। क्या नाम दिए, कोशिका झिल्ली या सेल मेम्ब्रेन। <coughs> कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली। ठीक है बेटा, तो इसके बारे में बात करते हैं हम। बेटा ये बात है कब की, लगभग 1970 की। कब की, लगभग 1970 की है। इसको एक स्टोरी के रूप में आपको याद रखना है। ये बात कब की है, 1970 की है, जब इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी खोजी गई थी। कौन? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी खोजी गई थी। अब ऐसा होता है कि जब भी इलेक्ट्रॉन सूक्ष्म, मतलब कोई भी चीज खोजी जाती है तो उसका एक्सपेरिमेंट किया जाता है। तो वैसे ही क्या किया गया, जब पहली बार 1970 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई तब क्या किया गया, कोशिका को देखा गया। तो कोशिका के चारों तरफ जो आवरण था जिसको हम कोशिका झिल्ली बोलते हैं, इसके स्ट्रक्चर को देखा गया। कब? जब इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई। और ये स्ट्रक्चर बेटा देखा गया था किसमें, आरबीसी में। कब की बात बात कर रहे हैं हम लोग, 1970 की बात कर रहे हैं। कब की बात कर रहे हैं, 1970। 1970 में क्या हुआ, जब किसकी, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज हुई। किसकी, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज हुई। बेटा जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज हुई थी तब क्या किया गया, क्या किया गया, आरबीसी में, किसमें, आरबीसी, मतलब हमारी जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं, क्या होती हैं, लाल रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कणिकाएं होती है बेटा, इनमें किसको देखा गया, सेल मेम्ब्रेन को देखा गया। किसको देखा गया, सेल मेम्ब्रेन को देखा गया, सेल मेम्ब्रेन को देखा गया, कोशिका झिल्ली को देखा गया। जब कोशिका झिल्ली देखी गई तो इसमें क्या-क्या चीजें पाई गई, इसमें देखा गया कि जो कोशिका झिल्ली है, क्या, जो कोशिका झिल्ली है, ये कोशिका झिल्ली किसकी किसकी बनी होती है। इसमें देखा गया कि जो कोशिका झिल्ली है ये किसकी बनी होती है बेटा, प्रोटीन एवं लिपिड की बनी होती है। क्या कहा गया कि ये जो कोशिका झिल्ली है ये प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई द्विस्तरीय संरचना होती है। क्या कहा गया, ये प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई द्विस्तरीय संरचना होती है। प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई द्विस्तरीय संरचना होती है। ठीक है, ऐसे जैसे ये दो लेयर हो वैसे, ठीक है, प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई द्विस्तरीय द्विस्तरीय संरचना होती है, जिसमें, जिसमें जो होता है प्रोटीन सबसे ऊपर की तरफ, फिर क्या होता है? लिपिड, फिर लिपिड होता है और फिर क्या होता है? प्रोटीन। इस तरीके से जो होता है प्रोटीन और लिपिड अरेंज होता है किसमें? सेल मेम्ब्रेन में। ये बात कब की है बेटा? ये बात है जब 1917 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज हुई। किस और किसमें सेल मेम्ब्रेन देखा गया? आरबीसी में। किसमें देखा गया था? आरबीसी में ये देखा गया। तो इसमें क्या कहा गया कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई संरचना होती है। कैसी? द्विस्तरीय संरचना होती है। और इस द्विस्तरीय संरचना में क्या होता है बेटा? प्रोटीन और लिपिड की एक संरचना बनती है और दूसरी लेयर क्या होती है? लिपिड प्रोटीन की। इस तरीके से क्या होती है? अरेंज होती है। मान लो कि ये क्या है, इस एक द्विस्तरीय संरचना है, तो इसमें ये वाली जो मेम्ब्रेन होगी बेटा, ऊपर प्रोटीन नीचे लिपिड, इसमें क्या होगा? नीचे लिपिड और इसके नीचे प्रोटीन। इस तरीके से क्या होगा? हमारी सेल मेम्ब्रेन जो होती है अरेंज होती है, ये बात कही गई। ठीक है, फिर इसमें बताया गया, क्या बताया गया कि जो इसमें लिपिड होती है, इसमें जो लिपिड होता है, क्या लिपिड, किसकी बात हो रही है? ये बात हो रही है किसकी? लिपिड की। इसमें लिपिड के बारे में कहा गया कि जो लिपिड होता है सेल मेम्ब्रेन में, ये कौन सा लिपिड होता है बेटा? ये होता है फास्फोलिपिड। कौन सा लिपिड होता है? ये फास्फोलिपिड होता है। और इस फास्फोलिपिड की संरचना में एक क्या होता है? हेड होता है। क्या होता है? एक हेड होता है और एक क्या होता है? टेल। इसको बोला गया क्या? हेड है और ये क्या है? टेल है। हेड वाला सिरा बेटा कैसा होता है? हाइड्रोफिलिक होता है। हेड वाला सिरा कैसा होता है? हेड वाला सिरा होता है हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है बेटा जल स्नेही। क्या होता है? हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है जल स्नेही। मतलब क्या हुआ? जल से प्यार करने वाला सिरा। क्या है? इसको जल से प्यार है। लिपिड तो है लेकिन इसका एक हेड जो ऐसा है, हेड इसका कैसा है बेटा? इसको जल से बहुत प्यार है, इसको जल से प्यार है, जल से नफरत नहीं करता है। और दूसरा सिरा क्या है बेटा, जिसको हम टेल में बोल रहे हैं, ये कैसा है? हाइड्रोफोबिक है। कैसा है? हाइड्रोफोबिक है। हाइड्रोफोबिक है मतलब कैसा है? जल विरोधी है। कैसा है बेटा? ये है जल विरोधी। ठीक है, क्या कहा गया कि ये कैसा सिरा है? जल विरोधी सिरा है। ये बात अभी इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में जब खोज की गई तब की हो रही है। क्या कहा गया कि प्रोटीन और लिपिड की बाइलेयर स्ट्रक्चर होता है, जिसमें जो लिपिड होता है वो फॉस्फोलिपिड होता है और फॉस्फोलिपिड जो है वो हेड और टेल की संरचना होती है, जिसमें हेड जो होता है वो क्या होता है? जल स्नेही होता है, जल से प्यार करने वाला होता है। जो टेल वाला भाग होता है वो क्या होता है? जल से दूर भागने वाला, जल से नफरत करने वाला होता है। और क्या कहा गया कि इसमें जो हेड होता है वो ऊपर की तरफ प्रोटीन से लगा हुआ होता है और टेल क्या होता है? अंदर की तरफ। अब कैसी होती है स्ट्रक्चर इसकी? इस टाइप से। सेल मेम्ब्रेन की बात हो रही है तो इस तरीके से क्या होती है? सेल मेम्ब्रेन अरेंज होती है।
ये, ठीक है। इसमें ये इस तरीके से क्या होता है बेटा, ये हेड और टेल, ये जो फास्फोलिपिड होता है, क्या होता है, फास्फोलिपिड होता है, वो इस तरीके से क्या होती है, अरेंज होती है, ठीक है। और इसके बीच बीच में क्या पाया जाता है, इसमें क्या कहा गया और क्या कहा गया कि इसके ऊपर तो पाया ही जाता है क्या, प्रोटीन, इसके ऊपर तो प्रोटीन पाया ही जाता है, चारों तरफ प्रोटीन होता है, लेकिन कुछ प्रोटीन क्या होता है, इसके बीच में भी पाया जाता है। कुछ प्रोटीन क्या होता है, इसके बीच में भी पाया जाता है आवागमन की सुविधा के लिए, ठीक है। कुछ पूरी की पूरी संरचना में होता है, दोनों लेयर में फैला होता है, और कुछ क्या होता है, बीच बीच में प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या गया, कहा गया कि प्रोटीन की संर-, ये जो होती है आपकी प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई सेल मेम्ब्रेन, ये कुछ इस तरीके की दिखाई देती है। बीच में प्रोटीन, दोनों तरफ प्रोटीन, और बीच में जो डबल लेयर होगी वो किसकी होगी, लिपिड की होगी, ठीक है। तो इस तरीके से अरेंज थी क्या, इस तरीके से अरेंज थी कोशिका झिल्ली, ठीक है। इसके बाद बेटा, इसके बाद जो है एक वैज्ञानिक आए, इसके बाद कौन आए, इसके बाद आए एक वैज्ञानिक। कौन से वैज्ञानिक आए, इसके बाद आए वैज्ञानिक। ये बात है कब की, 1972 की, 1972, ठीक। 1972 में एक वैज्ञानिक आए जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था सिंगर और निकोलसन। क्या नाम था बेटा, सिंगर एवं निकोलसन, सिंगर एवं निकोलसन, ये एक वैज्ञानिक थे। 1972 में सिंगर और निकोलसन ने एक मॉडल प्रस्तुत किया। किसका बेटा, सेल मेम्ब्रेन का एक मॉडल प्रस्तुत किया, सेल मेम्ब्रेन का एक मॉडल प्रस्तुत किया। और इस मॉडल का नाम क्या था, तो इस मॉडल का नाम था बेटा तरल मोज़ेक मॉडल। क्या था, तरल मोज़ेक मॉडल, तरल मोज़ेक मॉडल, ठीक है। ये इस मॉडल का नाम था जो सिंगर और निकोल, निकोलसन के द्वारा दिया गया था, ठीक है। और इसमें क्या कहा गया, इसमें क्या कहा गया, तो इसमें कहा गया कि जो प्रोटीन और लिपिड की संरचना होती है, किसकी बनी हुई संरचना होती है, प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई, प्रोटीन एंड लिपिड की द्विस्तरीय संरचना, द्विस्तरीय संरचना, द्विस्तरीय संरचना कैसी होती है, एक मोज़ेक के समान होती है। किसके समान होती है, एक मोज़ेक के समान होती है। बेटा सिंगर और निकोलसन का कहना था कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो बिल्कुल तेल के समान पतली होती है। जैसा तेल होता है, आप कोई भी ऑयल ले लीजिए तो जो ऑयल होता है, जैसे ऑयल बहता है, अगर आप तेल को गिरा दे और जैसे जिस तरीके से वो बहता है, या फिर आप देख सकते हो पानी के ऊपर अगर आपने तेल डाल दिया है तो जिस तरीके से क्या करता है, फ्लो करता है, उस तरीके से हमारी सेल मेम्ब्रेन भी क्या करती है, मूवमेंट करती है। मतलब बिल्कुल तेल की जितनी पतली होती है उतनी इजीली क्या करती है, ये मूवमेंट कर सकती है। ये कहना था किसका, सिंगर और निकोलसन का। और इन्होंने कहा कि जो लिपिड होता है, किसमें, सेल मेम्ब्रेन में जो लिपिड होता है बेटा, ये लिपिड क्या करता है, मूवमेंट कर सकता है, अपना स्थान भी चेंज कर सकता है, अपना स्थान भी चेंज कर सकता है, जिसके कारण क्या होता है, इनके बीच से परिवहन हो सकता है, इनके बीच से पदार्थों का आवागमन हो सकता है। ठीक है। और इन्होंने ये भी कहा कि जो प्रोटीन होता है वो लिपिड के स्टेबल ना होने के कारण, क्योंकि लिपिड क्या हो रहा है, अपनी जगह चेंज करते हुए चल रहा है, कभी इधर जा रहा है कभी इधर जा रहा है, मतलब स्टेबल नहीं है। इस कारण क्या होता है, इसके बीच में से क्या पाई जाती है, प्रोटीन पाई जाती है। इसमें क्या पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, इंटीग्रल प्रोटीन पाया जाता है, आंतरिक प्रोटीन पाया जाता है, जो क्या करता है, ऐसे पदार्थ जो जल में घुलनशील हैं उनके आवागमन के लिए रास्ता प्रोवाइड करता है। ठीक है, ये कहना था किसका, सिंगर और निकोलसन का। ठीक है, क्या कहा सिंगर और निकोलसन ने कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है बिल्कुल लिक्विड के जैसे होती है, ऑयल के जैसी होती है, और ये उतने ही इजीली मूवमेंट कर सकती है। और चूंकि इसमें सेल मेम्ब्रेन में प्रोटीन और लिपिड के अलावा कार्बोहाइड्रेट, कोलेस्ट्रॉल भी होता है, इसीलिए इसको क्या कहा गया, एक मोज़ेक बनाता है। बहुत सारे पदार्थों से बनी हुई क्या होती है, ये एक संरचना होती है, इसलिए इसको क्या कहा गया, मोज़ेक कहा गया। इस तरीके से उन्होंने क्या किया, 1972 में अपना तरल मोज़ेक मॉडल प्रस्तुत किया सिंगर और निकोलसन ने, जिसके अनुसार कैसी संरचना होती है इसकी, जिसके अनुसार कैसी संरचना होती है इसकी, तो चलिए देखते हैं। जिसके अनुसार इसकी संरचना कुछ इस तरीके से होती है। ये ये क्या है बेटा, ये लिपिड का क्या होता है, हेड होता है, लिपिड का हेड हो गया, लिपिड का हेड। इसके बाद में क्या होता है, इसका टेल होता है। इस तरीके से क्या होगा, हेड टेल हेड टेल, ये टेल। फिर दूसरा लेयर होगा इसका, दूसरा लेयर, ये दूसरा लेयर इस तरीके से होगा।
ये दूसरा लेयर इस तरीके से क्या होता है, दूसरा लेयर होता है। बेटा ये स्टेबल नहीं होती हैं, ये देख रहे होंगे आप, इसकी जो पूंछ होती है ये स्टेबल नहीं होती है। अगर स्टेबल होती तो बिल्कुल ऐसी संरचना बनाती सीधी, ठीक है। लिपिड कैसी बनाती, बिल्कुल सीधी संरचना बनाती। ये कैसी होती है, बिल्कुल चूंकि ये एकदम तेल के जैसे तैर सक रही है, ठीक है, इसीलिए क्या है ये, इसीलिए कैसी होती है ये, इनके बीच में क्या पाया जाता है, स्पेस पाया जाता है। अब इसके बीच बीच में बेटा क्या पाया जाएगा, इनके बीच बीच में होता है कुछ कोलेस्ट्रॉल। क्या होता है, इनके बीच बीच में पाया जाता है क्या, कोलेस्ट्रॉल। क्यों, इसकी तरलता को बनाए रखने के लिए, इसकी तरलता को बनाए रखने के लिए। क्यों तरलता को बनाए रखा जा रहा है बेटा इसको, इसकी तरलता को इसलिए बनाए रखा जा रहा है कि इससे मूवमेंट आसानी से हो सके। अगर मान लो कोलेस्ट्रॉल इनके बीच में नहीं होता तो ये जो दो लिपिड के मॉलिक्यूल हैं, ये दोनों लिपिड के मॉलिक्यूल बेटा कैसे होने लगते, चिपकने लगते ना। ये दोनों मॉलिक्यूल कैसे होते, चिपकने लगते, और चिपक जाते तो इनकी तरलता कैसी हो जाती, खत्म हो जाती। इनकी तरलता कैसी हो जाती, खत्म हो जाती। इसलिए इनके बीच में क्या पाया जाता है, कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। ठीक, अब बात करते हैं किसकी, प्रोटीन की। प्रोटीन, प्रोटीन, कुछ प्रोटीन क्या होता है बेटा, कुछ प्रोटीन बीच में इस तरीके से अरेंज होता है, कुछ प्रोटीन ऐसा पूरा पाया जाएगा, ये पूरी लंबाई में पाया जाता है कुछ प्रोटीन। ठीक है, कुछ प्रोटीन क्या होगा, लिपिड की एक लेयर में स्टेबल होगा। ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से इसकी संरचना होती है। ये किसने बताया था, सिंगर और निकोलसन ने। ये इस तरीके से अरेंज होती है। इसमें बीच में भी क्या पाई जाती है, ऐसी मेम्ब्रेन पाई जाती है। कुछ प्रोटीन इस तरीके से भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपको। कुछ प्रोटीन क्या होंगे, इनकी परिधि पर भी देखने को मिलेंगे इस तरीके से। ठीक है, अभी क्या होगा, इस प्रोटीन के ऊपर, इस प्रोटीन के ऊपर क्या पाई जाएंगी बेटा, इस प्रोटीन के ऊपर क्या पाया जाएगा, कार्बोहाइड्रेट पाया जाएगा। इस प्रोटीन के ऊपर क्या पाया जाएगा, इस तरीके से कार्बोहाइड्रेट पाया जाएगा ये। और क्या होगा, ये इसीलिए बोला जा रहा है मोज़ेक, है ना, इसको याद रखना है। और लिपिड के ऊपर भी क्या पाया जाएगा, कार्बोहाइड्रेट पाया जाएगा। लिपिड के ऊपर भी क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। ठीक, चलिए, तो इस तरीके से क्या है, ये पूरा क्या क्या चीजें इसमें, कार्बोहाइड्रेट भी है, क्या है, कार्बोहाइड्रेट भी है, प्रोटीन भी है, लिपिड भी है, और क्या है, कोलेस्ट्रॉल भी है। पूरा का पूरा जो पदार्थ है एकदम मिक्स होके केवल एक पतली सी संरचना बना रहे हैं। ठीक है, तो इन्होंने कहा कि कुछ इस तरीके की संरचनाएं होती हैं, इस तरीके की क्या होती है, संरचनाएं होती हैं, जिसमें क्या होता है, जिसमें क्या होता है, ये ये यहाँ से यहाँ तक क्या हो गई, फॉस्फोलिपिड की लेयर होती है। क्या होती है, यहाँ से यहाँ तक फॉस्फोलिपिड की लेयर होती है। और ये क्या होता है, परिधीय प्रोटीन होता है बेटा, जो परिधि पर पाया जाता है उसको क्या बोला जाता है, परिधीय, या फिर इसी को कहा जाता है पेरीफेरल। क्या कहा जाएगा बेटा, पेरीफेरल प्रोटीन, पेरीफेरल प्रोटीन, ठीक है, जो परिधि पर पाया जा रहा है। जो अंदर की तरफ पूरी लंबाई में होगा इसको बोला जाएगा इंटीग्रल प्रोटीन, इंटीग्रल या आंतरिक प्रोटीन, आंतरिक प्रोटीन, ठीक है। इसके बाद में जो कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन से लगा होगा बेटा उसको कहा जाएगा ग्लाइकोप्रोटीन। क्या कहा जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन कहा जाएगा। और जो कार्बोहाइड्रेट लिपिड से लगा होगा, जो कार्बोहाइड्रेट क्या होगा, लिपिड से लगा होगा, उसको बोला जाएगा ग्लाइकोलिपिड। क्या कहा जाएगा, ग्लाइकोलिपिड, क्योंकि ग्लूकोज जो होता है एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। और एक बात याद रखना है बेटा, हम लोग बोलते हैं कि हमारा जो ब्लड ग्रुप होता है, सभी जीवों, सभी मनुष्य का ब्लड ग्रुप एक दूसरे से अलग होता है, मतलब टोटल दो प्रकार के एंटीजन हम देखने को मिलते हैं मनुष्य की आरबीसी के ऊपर, ए और बी, जिसके आधार पर क्या करते हैं हम ब्लड ग्रुप डिसाइड करते हैं कि किसका ब्लड ग्रुप क्या है। तो ये ब्लड ग्रुप हम लोग डिसाइड करते हैं ग्लाइकोप्रोटीन के आधार पर, किसके ऊपर कौन सा ब्लड ग्रुप, मतलब कौन सा ग्लाइकोप्रोटीन है, ग्लाइकोप्रोटीन ए है या ग्लाइकोप्रोटीन बी है, ठीक है। अगर ए हुआ तो ब्लड ग्रुप ए, बी हुआ तो ब्लड ग्रुप बी। ये एक तरीके से, अ, निर्धारित करने का एक तरीका है, ठीक है। तो ग्लाइकोप्रोटीन के जो टाइप्स होते हैं इसके आधार पर हमने क्या किए हैं, ब्लड ग्रुप किसका क्या होता है ये हम निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, ग्लाइकोप्रोटीन हो गया, लिपिड हो गया, प्रोटीन हो गया, क्या हो गया, प्रोटीन हो गया। इनके बीच में क्या पाया जाता है, कोलेस्ट्रॉल भी पाया जाता है। क्या पाया जाता है, कोलेस्ट्रॉल भी देखने को मिलता है। कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल क्यों पाया जाता है बेटा, कोलेस्ट्रॉल क्यों पाया जाता है, क्योंकि इसके जो लिपिड की लेयर होती है, जो लिपिड के दो मॉलिक्यूल होते हैं, इन दोनों के बीच में गैप बना रहे, दोनों एक दूसरे से चिपके ना, अगर चिपक जाएंगे तो कैसी हो जाएगी, मेम्ब्रेन हार्ड हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर होता है, ये कहा किसने, सिंगर और निकोलसन ने। और ये क्यों कहा कि इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, क्योंकि इसमें से क्या करना है, इसको पदार्थों का आवागमन करवाना है। Protein, carbohydrate, sodium ion, potassium ion, chlorine ion हो गया, वाटर मॉलिक्यूल हो गया। मान लो कि किसी को जरूरत है, जैसे कि मान लो ये दो व्यक्ति हैं, चलो देख लेते हैं हम, दो व्यक्ति हैं, कौन से कौन से दो व्यक्ति हैं, ये दो व्यक्ति हैं, ये क्या है, दो व्यक्ति हैं, ये दो व्यक्ति है, एक का नाम क्या है बेटा? एक का नाम है पिंकू और एक का नाम क्या है? टिंकू। अब क्या हुआ, ये दोनों पड़ोसी हैं। क्या है ये? ये दोनों हैं पड़ोसी। दोनों पड़ोसी एक दूसरे के आसपास रहते हैं, घर के घर में ही बिना किसी के घर जाए क्या कर सकते हैं, ये पदार्थों का आदान प्रदान कर सकते हैं, मतलब कि कोई भी चीज ले सकते हैं, कोई भी चीज दे सकते हैं। इतना पास पास में घर है इनका। किसका किसका? पिंकू और टिंकू का। अब एक समय ऐसा आया कि जो पिंकू है, पिंकू के घर में क्या हुआ, क्या खत्म हो गया? मान लो कि चाय बनाना है उसको, शक्कर खत्म। क्या हुआ? पिंकू के घर में चाय बनाना है, शक्कर हो गई खत्म। अब क्या करेगा पिंकू जो है, अब उसके पास एक ही रास्ता है कि वो किससे मांगे? टिंकू से मांगे। तो टिंकू से वो क्या करेगा, शक्कर मांग लेगा। तो उसको जरूरत है तो वो क्या करेगा, वहां से ले लेगा। जब टिंकू को किसी चीज की जरूरत होगी तो कौन दे देगा बेटा? पिंकू दे देगा। मतलब ऐसा ही होता है ना, पड़ोसियों में क्या होता है, एक दूसरे के बीच पदार्थों को आवागमन करने का, आदान प्रदान करने का चलते रहता है, है ना। तो वैसे ही होता है बेटा सेल्स के बीच में। हमारी जो पूरी बॉडी होती है वो कितने सारे सेल्स से मिलकर बनी होती है, और ये सेल्स क्या करती हैं, पदार्थों को आदान प्रदान करते हुए चलती हैं, पदार्थों का एक दूसरे में आदान प्रदान करते हुए चलती हैं। और इनके आदान प्रदान के लिए, पदार्थों को एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए बीच में कौन होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है। और ये सेल मेम्ब्रेन अगर मान लो जाने ही नहीं देगी, ये सेल मेम्ब्रेन अगर जाने ही नहीं देगी तो क्या होगा, पदार्थ तो जा ही नहीं पाएंगे। तो इनके जाने आने के लिए ही सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है कि इनमें से पदार्थ जो है वो आर पार जा सके। ठीक है, क्या कर सके, इनमें से पदार्थ आर पार जा सके। तो चलिए देख लेते हैं हम इसका स्ट्रक्चर, हम देखते हैं इसका स्ट्रक्चर। चलिए, तो ये होता है बेटा क्या, ये स्ट्रक्चर है किसका, आपके किसका स्ट्रक्चर है ये, ये स्ट्रक्चर है सेल मेम्ब्रेन का, जैसा भी हमने देखा। क्या क्या चीजें देखा था हमने, ऊपर की तरफ क्या होता है बेटा, ये फॉस्फोलिपिड है। क्या है यहाँ, ये है फॉस्फोलिपिड की द्विस्तरीय संरचना। क्या है, फॉस्फोलिपिड की द्विस्तरीय संरचना हो गई। फॉस्फोलिपिड की द्विस्तरीय संरचना के बीच बीच में क्या पाए जा रहे हैं, प्रोटीन्स पाए जा रहे हैं। क्या पाए जा रहे हैं, प्रोटीन्स पाए जा रहे हैं। इनको क्या नाम दिया है, इसको क्या नाम दिया गया है बेटा, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन, या इसी को कहा गया क्या, इंटीग्रल प्रोटीन, या फिर आंतरिक प्रोटीन नाम दिया हमने। ठीक है, इसके बाद जो परिधि पर प्रोटीन पाए जा रहे हैं, ये इनको बोला गया क्या, पेरिफेरल प्रोटीन। जो परिधि पर पाए जा रहे हैं इनको बोला गया क्या, परिधीय प्रोटीन।
परिधीय प्रोटीन। ठीक, अब क्या हुआ, इनके हमने लिपिड की बात की तो लिपिड में क्या होता है बेटा, एक हेड होता है, एक हेड होता है जो कैसा होता है, हाइड्रोफिलिक होता है, मतलब जल से प्यार। हेड को क्या है, इस सर को जल से बहुत प्यार है, पूंछ को जल से प्यार नहीं है। हेड को जल से बहुत प्यार है लेकिन पूंछ को, टेल को जल से प्यार नहीं है। ठीक, इतना ऐसा याद रखना है कि हेड को जल से प्यार है और टेल को जल से प्यार नहीं है। तो इसमें भी क्या होता है, जो हेड होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है, मतलब जल स्नेही होता है। यही देखा हमने, कैसा होता है, जल स्नेही होता है, और ये कैसा होता है, जल विरागी होता है। कैसा होता है, जल विरागी होता है, जल से नफरत करता है, जल से बहुत दूर रहना चाहता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक ऐसे अरेंज होता है, इसका पोलर पार्ट ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ भी पोलर पार्ट। जो हाइड्रोफिलिक वाला भाग है बेटा वो होता है पोलर। पोलर मतलब होता है क्या, ध्रुवीय सिरा। क्या होता है, ध्रुवीय सिरा। ध्रुवीय सिरा जो बाइलेयर होती है उसके बाहर की तरफ होगा और अंदर की तरफ होगा बेटा अध्रुवीय सिरा। क्या हो जाएगा, अंदर की, अंदर की तरफ हो जाएगा कैसा सिरा, अध्रुवीय सिरा जो है वो अंदर की तरफ हो जाएगा, जो होता है कैसा, हाइड्रोफोबिक। ठीक है, छोटी छोटी सी बातों को नोट करते हुए चलना है कि एक फॉस्फोलिपिड की जब हम संरचना पढ़ते हैं, केवल एक फॉस्फोलिपिड का अणु, तो उसमें क्या होता है, हेड और टेल होता है। हेड कैसा होता है, हाइड्रोफिलिक होता है और कैसा होता है, पोलर होता है। हेड कैसा होता है, हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफिलिक होता है और पोलर होता है। और टेल वाला भाग कैसा होता है, हाइड्रोफोबिक होता है और कैसा होता है, नॉन पोलर होता है। कैसा होता है, नॉन पोलर होता है। ठीक है, इसके बाद में हम देखें क्या, प्रोटीन दो तरीके का देखें, क्या देखें, प्रोटीन दो तरीके का देखें। इसमें बीच बीच में क्या पाया जा रहा है बेटा, कोलेस्ट्रॉल पाया जा रहा है। क्या होता है, बीच बीच में क्या पाया जाता है, कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। ये देख रहे हैं आप, कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। प्रोटीन से जो कार्बोहाइड्रेट लगा होता है उसको बोला जाता है क्या, ग्लाइकोप्रोटीन। प्रोटीन से जो कार्बोहाइड्रेट लगा होता है उसको क्या बोले, ग्लाइकोप्रोटीन बोले। कुछ ग्लोबुलर प्रोटीन पाए जाते हैं, ग्लोबुलर प्रोटीन जो बीच बीच में आधे भाग में धंसे हुए होते हैं उनको कहा गया। फिर क्या होता है बेटा, ये कार्बोहाइड्रेट की चैन होती है ना, ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट की चैन है। अगर ये प्रोटीन से लगी है तो ग्लाइकोप्रोटीन, और अगर लिपिड से लगी है तो क्या कहा जाएगा, लिपिड से लगी है तो क्या कहा जाएगा, ग्लाइकोलिपिड कहा जाएगा। कहीं लिखा है, चलिए, लिपिड से लगी होगी तो इसको क्या कहा जाएगा, ग्लाइकोलिपिड कहा जाएगा। ग्लाइकोलिपिड क्या कहा जाएगा, ग्लाइकोलिपिड कहा जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से क्या होगा बेटा, ये देखिए क्या है ये, ग्लाइकोलिपिड। ठीक, लिपिड से लगा हुआ कार्बोहाइड्रेट की चैन ग्लाइकोलिपिड कहलाएगी, प्रोटीन से लगी हुई कार्बोहाइड्रेट की चैन ग्लाइकोप्रोटीन कहलाएगी। ठीक, इस तरीके से क्या होता है, इसमें चीजें अरेंज होती हैं। पदार्थ जो भी हमने, जिस पदार्थ से हमने सेल मेम्ब्रेन बनाए थे, ये इस तरीके से क्या होती हैं, अरेंज होती हैं।
ये वाला पार्ट क्या होता है? साइटोप्लाज्म की तरफ वाला, और ऊपर वाला भाग क्या होता है? साइटोप्लाज्म से बाहर होता है। Outer cell membrane, outside of cell membrane, और ये inside of cell membrane. Cell membrane के अंदर का भाग, सेल मेम्ब्रेन के बाहर का भाग। ठीक है, आई होप कि स्ट्रक्चर आपको समझ में आया होगा। आई होप कि आपको स्ट्रक्चर समझ में आया होगा कि क्या-क्या चीजें होती हैं। क्या हुआ, सबसे पहले हमने क्या देखे, सबसे पहले हमने क्या देखे, एक सेकेंड, चलिए, सबसे पहले हमने क्या देखे बेटा, क्या देखे थे हमने सबसे पहले कि जो लेयर होती है इसमें क्या होता है, लिपिड की द्वि-, द्विस्तरीय संरचना होती है जिसमें हेड ऊपर की तरफ, टेल अंदर की तरफ होता है। इसके बाद इसके बीच में क्या पाई जाती है, आंतरिक प्रोटीन पाई जाती है। परिधि की तरफ क्या पाई जाती है, परिधि प्रोटीन पाई जाती है। प्रोटीन पर लगा हुआ, अ, कार्बोहाइड्रेट की चैन होती है जो क्या कहलाती है, ग्लाइकोप्रोटीन कहलाती है। अगर लिपिड के ऊपर कार्बोहाइड्रेट की चैन लगी रहेगी तो उसको क्या बोला जाता है, ग्लाइकोलिपिड कहा जाता है। और इनके बीच में क्या पाया जाता है, कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है, इन दोनों लिपिड के अणुओं को चिपकने से बचाने के लिए। ठीक है, और क्या याद रखना है, हाइड्रोफोबिक सिरा, हाइड्रोफिलिक सिरा। हेड वाला हाइड्रोफिलिक, टेल वाला हाइड्रोफोबिक। हेड वाला कैसा होता है, पोलर होता है, टेल वाला पार्ट कैसा होता है, नॉन पोलर होता है। तो जो लेयर होती है आपकी, अ, सेल मेम्ब्रेन होती है, वो बीच में पूरी कैसी होती है, नॉन पोलर होती है। कैसी होती है, नॉन पोलर होती है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये अपने में से नॉर्मली आयंस का ट्रांसफर तो नहीं कर सकती। नॉन पोलर है मतलब ये आयन को अपने में से जाने देने की क्षमता नहीं रखती है। ये आयंस जो हैं, जैसे कि सोडियम आयन हो गया, क्लोरीन आयन हो गया, पोटेशियम आयन हो गया, इन आयन को अपने में से जाने नहीं देगी आसानी से। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं बेटा हम लोग किसकी तरफ, ट्रांसपोर्ट की तरफ। चूंकि इनका काम ही क्या है, ट्रांसपोर्ट करना। इसका काम क्या है, ट्रांसपोर्ट करना। ट्रांसपोर्टेशन है इसका काम, क्या है, ट्रांसपोर्टेशन। क्या है, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट या इसी को कहा जाएगा क्या, परिवहन। क्या कहा जाएगा, परिवहन। अब बेटा परिवहन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं, परिवहन की बात कर रहे हैं। मुख्य रूप से अगर हम परिवहन की बात करें तो दो तरीके का परिवहन पाया जाता है, दो तरीके का। एक होता है बेटा निष्क्रिय परिवहन। क्या होता है, निष्क्रिय परिवहन, निष्क्रिय परिवहन।
इनएक्टिव ट्रांसपोर्ट। और दूसरा होता है क्या? सक्रिय परिवहन, सक्रिय परिवहन। ठीक है, दो तरीके का परिवहन होता है, किससे? किससे? सेल मेम्ब्रेन से। अब ये दो तरीके का परिवहन क्या होता है, एग्जाम्पल से समझेंगे हम। क्या होगा, अगर मान लो बात हो रही है किसकी, पिंकू टिंकू की। फिर से बात करते हैं हम किसकी, पिंकू टिंकू की बात करते हैं। एक है पिंकू और दूसरा क्या है, टिंकू। एक क्या है, पिंकू है, और एक क्या है, टिंकू है। एक पिंकू एक टिंकू, पिंकू टिंकू पिंकू टिंकू। ठीक, चलिए, तो पिंकू और टिंकू दो बेटा पड़ोसी हैं। अब क्या हुआ, एक कंडीशन ऐसी आती है कि इस पिंकू के पास में, मान लो इस पिंकू को किसी चीज की जरूरत है, मान लेते हैं क्या, इस बार हम ले लेते हैं क्या, मान लो इसके पास में क्या नहीं है, आटा नहीं है। क्या नहीं है, गेहूं का आटा इसके पास नहीं है, और इसके पास गेहूं का आटा बहुत है। आटा की बात हो रही है, ठीक है। इसका, इसके पास कैसा है, गेहूं का आटा बहुत है, स्टोर रूम में भी रखा हुआ है, किचन में भी रखा हुआ है, मतलब इसके पास कैपेसिटी है कि ये किसी को दे सकता है। अब क्या होगा, इसके पास चूंकि एक भी आटा नहीं है, किसके पास में एक भी आटा नहीं है, पिंकू के पास में एक भी आटा नहीं है, तो ये क्या कहता है, क्या कहता है टिंकू से, टिंकू भाई मेरे को क्या चाहिए, मेरे पास आटा खत्म हो गया है, मेरे को दे दे। किसने बोला, पिंकू ने बोला कि टिंकू भाई मेरे पास आटा खत्म हो गया है, मेरे को दे दे। तो क्या टिंकू मना करेगा? पड़ोसी है, पड़ोसी है तो मना करेगा क्या टिंकू? ऑब्वियसली नहीं करेगा, क्योंकि उसके पास भरा हुआ है आटा। आसानी से अगर एक दो एक बार मांगेगा तो क्या होगा, दे देगा। एक बार मांगेगा तो दे देगा कि चल यार ये अगली बार तो दे ही देगा, क्योंकि मेरे पास भी एक्स्ट्रा रखा हुआ है, जब इसके पास आएगा तो ये मेरे को दे देगा। अब इसमें क्या हुआ, जब इसने मांगा तो इसको किसी भी प्रकार की फोर्स करने की जरूरत नहीं पड़ी, किसी भी प्रकार के फोर्स करने की जरूरत पड़ी नहीं यार दे दे भाई, भले ही उसके पास नहीं है, इसके पास बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन इसके पास था, तो क्या हुआ, इसने दे दिया किसको, पिंकू को दे दिया टिंकू ने। एक कंडीशन ये बनी। अब क्या हुआ, ये तो दोनों पड़ोसी थे, अब क्या हुआ, इसके साइड में एक और रहता है, क्या नाम, रिंकू। कौन रहता है, एक रहता है रिंकू। क्या रहता है, रिंकू। ये थोड़ा सा नेचर इसका थोड़ा कैसा है, ठीक नहीं है। कैसा नहीं है, ठीक नहीं है, ठीक। तो वैसे उतना भी बेकार नहीं है पर फिर भी ठीक नहीं है ना। तो क्या हुआ कि पिंकू के पास में आटा नहीं था, तो आटा इसने जब टिंकू से मांगा तो इसने तो दे दिया, लेकिन इसने क्या किया, इसके पास में फिर क्या हुआ, कुछ समय बाद मान लो कि इसके पास में क्या खत्म हो गई, शक्कर खत्म हो गई। क्या खत्म हो गई, इसके पास हो गई शक्कर खत्म।
और ये शक्कर जब मांगने गया तो बेचारे इसके पास में भी नहीं थी। किसके पास नहीं थी? पिंकू के पास भी शक्कर नहीं थी। तो क्या हुआ, इसने अपने दूसरे पड़ोसी से मांगा। शक्कर किससे मांगा? रिंकू से मांग लिया। किससे मांगा? रिंकू से मांग लिया। तो जब इसने क्या किया, जब पिंकू ने रिंकू से क्या किया, शक्कर मांगा। पिंकू ने क्या किया, रिंकू से शक्कर मांगा। इसके पास है, इसके पास क्या है, शक्कर ऑलरेडी है, इतनी शक्कर है कि दोनों का काम चल सकता है, भले ही बहुत सारी नहीं है लेकिन इतनी शक्कर है कि अगर पिंकू ने मांगा तो ये इसके पास देने की कैपेसिटी है, इतनी क्षमता है उसके पास में कि वो दे सकता है, उसके पास इतनी शक्कर रखी हुई है। लेकिन, लेकिन फिर भी जब पिंकू ने एक बार मांगा तो इसने बोला नहीं भाई नहीं है। एक बार तो क्या बोला, नहीं है, थोड़ी सी ही रखी हुई है। क्या बोला, नहीं भाई थोड़ी सी ही रखी हुई है यार, मेरे को खुद ही कम है। फिर क्या हुआ, पिंकू ने बोला भाई मेहमान आए हुए हैं, अर्जेंट है, बहुत ही अर्जेंट है, मेरे को चाहिए। तो पिंकू, रिंकू बोलता है नहीं भाई है ही नहीं है, मेरे घर में मेहमान आएंगे तो मेरे, मैं किसको मतलब क्या दूंगा, किस चीज़ की चाय बनाऊंगा। तो फिर पिंकू को क्या बोला, भाई दे दे, थोड़ी देर बाद ला के तेरे को दे दूंगा। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर कि ये पिंकू जो है अभी तुरंत का काम चलाने के लिए इसको क्या कर रहा है, फोर्स कर रहा है। क्या कर रहा है ये, इसको कर रहा है फोर्स। अब फोर्स करेगा तो इसको क्या लग रही है यहाँ पर, बहुत ताकत लग रही है ना, एक तरीके से बहुत ही ऊर्जा लग रही है इसको, बहुत ज़्यादा एनर्जी लग रही है उसको मांगने के लिए, क्योंकि उसके, उसकी देने की बिल्कुल इच्छा नहीं है, उसकी देने की बिल्कुल इच्छा नहीं है। दे सकता है लेकिन देने की इच्छा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या हुआ, पिंकू जो है वो ताकत लगा रहा है। क्या कर रहा है, ताकत लगा रहा है, भाई दे दे, बहुत ज्यादा फोर्स कर रहा है, भाई दे दे। तो कितनी कंडीशन बनी बेटा, दो कंडीशन बनी। एक कंडीशन ऐसी हुई कि जिसमें उसने क्या किया, बहुत आसानी से एक बार कहने पे उसने क्या दे दिया, कोई भी सामान मांगा तो दे दिया। लेकिन दूसरी कंडीशन क्या हुई कि बहुत ज्यादा फोर्स करने के बाद क्या कर रहा है, ये सामान दे रहा है, ठीक। तो यही चीज क्या है, हमारी सेल मेम्ब्रेन के साथ भी होती है। यही चीज क्या होती है, हमारी सेल मेम्ब्रेन के साथ भी होती है। अगर मान लो कोई चीज क्या हो, कोई पदार्थ, कोई पदार्थ क्या होगा, कोई पदार्थ बिना ऊर्जा के, बिना ऊर्जा खर्च किए, ऊर्जा खर्च किए एक सेल से दूसरे सेल तक चले जाता है, एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक चले जाए, एक कोशिका से दूसरी कोशिका तक ट्रांसफर हो जाए, दूसरी कोशिका तक ट्रांसफर या परिवहन हो जाए, परिवहन हो जाए, तो ऐसा परिवहन क्या कहलाएगा बेटा? ऐसा परिवहन कहलाएगा क्या? ऐसा परिवहन कहलाएगा निष्क्रिय परिवहन। क्या कहलाएगा? ऐसा परिवहन कहलाएगा निष्क्रिय परिवहन, जिसमें किसी भी प्रकार की ऊर्जा की जरूरत नहीं पड़ी। नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली एक जगह से दूसरे जगह तक सामान बिना किसी ऊर्जा का प्रयोग किए स्मूथली जा सकता है। ठीक है, अब ये क्या होता है, ये जो निष्क्रिय परिवहन है, निष्क्रिय परिवहन भी आपको मिलेगा दो तरीके का। क्या क्या? दो तरीके का। सबसे पहली चीज तो ये निष्क्रिय परिवहन होता क्या है, विसरण के द्वारा होता है। निष्क्रिय परिवहन किसके द्वारा होता है? निष्क्रिय परिवहन होता है बेटा विसरण के द्वारा। किसके द्वारा होता है? विसरण के द्वारा। विसरण या इसी को बोला जाता है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन के द्वारा क्या होता है, निष्क्रिय परिवहन होता है। इसमें क्या होगा, इस परिवहन में क्या होगा, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ। हमने क्या बोले, उसके पास ज्यादा था, किसके पास था, टिंकू के पास ज्यादा था, इसलिए तो इसने किसको दिया, पिंकू को दिया ना। अगर नहीं होता तो नहीं देता, जैसे इसके पास ज्यादा नहीं था इसलिए इन्हें नहीं दे पाया। तो क्या हुआ बेटा, इसमें क्या होगा, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर। क्या होगा, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर, कम सांद्रता की ओर पदार्थों का आवागमन, पदार्थों का परिवहन, पदार्थों का परिवहन। अगर अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर पदार्थों का परिवहन होगा तो क्या होगा, इसमें एनर्जी नहीं लगती है और ऐसा परिवहन क्या कहलाता है बेटा, डिफ्यूजन कहलाता है, विसरण कहलाता है। अगर क्या हो, अगर क्या हो, इसको देखना है, अगर पानी, पानी का परिवहन क्या हो, पानी का परिवहन जब क्या होता है, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर, कम सांद्रता की ओर की ओर बिना ऊर्जा के होता है, बिना ऊर्जा के हो तो उसे का क्या, क्या कहा जाता है, हो तो उसे परासरण कहा जाता है। परासरण मतलब क्या हुआ, अगर लिक्विड क्या हो रहा है, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर प्रवाहित हो रहा है, इनका परिवहन हो रहा है, तो वो क्या कहलाएगा बेटा, वो कहलाएगा परासरण। और बाकी चीजें क्या होंगी, अगर अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जा रही हैं तो उनको क्या कहा जाएगा, विसरण कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, विसरण कहा जाएगा। ठीक है, चलिए, तो इसके बाद में होता है बेटा सेकेंड है हमारा, क्या सेकेंड है, इसको क्लीन कर देते हैं यहाँ से, इसका काम कंप्लीट। टिंकू पिंकू समझ में आ गया?
टिंकू, पिंकू और रिंकू तीनों पड़ोसी हैं, तीनों पड़ोसियों के बीच में कैसे लेन देन हो रहा है, ये समझ गए। चलिए अब होता है बेटा दूसरा परिवहन होता है हमारा क्या, निष्क्रिय परिवहन। दूसरा परिवहन क्या होता है, दूसरा होता है निष्क्रिय परिवहन। दूसरा परिवहन हम देखते हैं निष्क्रिय परिवहन। निष्क्रिय परिवहन, सॉरी दूसरा है हमारा क्या, सक्रिय परिवहन। निष्क्रिय तो हो गया, निष्क्रिय दो तरीके से होगा, या तो विसरण के द्वारा होगा या परासरण के द्वारा होगा। अगर जल अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर बिना ऊर्जा के प्रवाहित हो रहा है तो उसको क्या बोले हमने, उसको बोले हैं क्या, परासरण। क्या बोले हमने, परासरण। और अगर मान लो क्या हो रहा है, अगर अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर किसी भी पदार्थ का परिवहन होगा पानी के अलावा, तो वो क्या कहलाएगा, विसरण कहलाएगा। अब बात करते हैं बेटा किसकी, सक्रिय परिवहन की। किसकी बात करते हैं, सक्रिय परिवहन की। एक्टिव ट्रांसपोर्ट और पैसिव ट्रांसपोर्ट, इसको बोला जाता है क्या, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट। और ये क्या है बेटा, पैसिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट। इसमें क्या होगा, इसमें पदार्थों का परिवहन, क्या लिखेंगे, इसमें पदार्थों का परिवहन, इसमें पदार्थों का परिवहन कैसे होगा, कैसे हुआ, इसमें पदार्थ कैसे हुए, एक पिंकू और रिंकू के बीच में जो आदान प्रदान हो रहा था, पिंकी और पिंकू और रिंकू के बीच में जो आदान प्रदान हो रहा था, जिसमें क्या हो रहा था, रिंकू देना ही नहीं चाह रहा था, लेकिन पिंकू को बहुत ज्यादा जरूरत है, अर्जेंट है, तो वो क्या कर रहा है, लेने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, लेने की क्या कर रहा है, कोशिश कर रहा है, बहुत ज्यादा फोर्स कर रहा है। तो ऐसी कंडीशन क्या होती है, ऐसी कंडीशन में बहुत ज्यादा ऊर्जा लग रही है हमको, तो अगर क्या हो, ट्रांसपोर्ट क्या में किसका उपयोग हो, ऊर्जा को। इसमें क्या हो, इसमें पदार्थों का परिवहन, परिवहन करने के लिए, पदार्थों का परिवहन करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है बेटा, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, आवश्यकता होती है, ठीक है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और चूंकि ऊर्जा की आवश्यकता होती है, फोर्सली उनको क्या करना है, फोर्सली क्या करना है, पदार्थों को लेना है, तो इसमें किसका उपयोग किया जाता है, इसमें पंप का उपयोग किया जाता है। इसमें पदार्थों को लेने के लिए अलग-अलग प्रकार के पंप उपयोग किए जाते हैं, जैसे प्रोटीन को, प्रोटीन ट्रांसपोर्ट करने के लिए अलग पंप होगा, कार्बोहाइड्रेट के लिए अलग पंप होगा, आयंस के ट्रांसपोर्ट करने के लिए अलग पंप होगा। और अगर हम बात करें किसकी, हार्मोन की, हार्मोन के लिए अलग चैनल होगा, अलग पंप होगा। तो क्या होगा, इसमें हमको लगाना पड़ेगा पंप। जैसे कि अगर बहुत गहराई में क्या है, पानी है, कुआँ का पानी बहुत गहराई में है, तो हम क्या करते हैं, मोटर लगाते हैं कि ऊपर का पानी, नीचे का पानी क्या हो, ऊपर आ सके, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण के विपरीत खींच रहे हैं हम। गुरुत्वाकर्षण, पानी क्या होता है, नीचे जाना चाहता है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, उसको ऊपर ला रहे हैं, गुरुत्वाकर्षण के विपरीत खींच रहे हैं, तो हमको क्या लगाना पड़ा, मोटर पंप लगाना पड़ा, जिससे क्या हो सके, पानी ऊपर आ सके। ठीक है, तो सेम वैसे ही कंडीशन बनती है बेटा किसमें, किसमें, सेल मेम्ब्रेन में। सेल मेम्ब्रेन में भी क्या हो रहा है, हम ऊर्जा लगा के क्या कर रहे हैं, पदार्थों को परिवहन करने का काम कर रहे हैं। तो इसीलिए क्या किया गया है, इसको बोला गया है क्या, सक्रिय परिवहन। और इसमें क्या किया जाता है, पंप का प्रयोग किया जाता है। जैसे अगर मान लो सोडियम और potassium ion, sodium and potassium ion का परिवहन करना हो, आयन का परिवहन करना हो तो क्या करना पड़ेगा हमको, सोडियम पोटेशियम पंप, कौन सा, सोडियम पोटेशियम पंप का प्रयोग करते हैं। ठीक है, किसका, सोडियम पोटेशियम पंप का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो चलिए ये हो गया दो प्रकार का परिवहन। इसका जो हमारा झिल्ली का जो काम था परिवहन करना, तो ये परिवहन दो तरीके का होता है और ये परिवहन कैसे होता है इसको हम थोड़ा सा देखते हैं, किसमें, डायग्राम में देखते हैं। ये आपके सामने क्या है, ये है एक सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर कैसा दिखाई देता है, ये हम देख चुके हैं। एक बार आप लोग भी देख लीजिएगा, जब आपको क्या मिलेगा बेटा, इसके जो हमारा Inspire Academy Balaghat का ऐप है उसके ऊपर उसमें बेटा आपको क्या मिल जाएंगी, उसमें मिल जाएंगी आपको सारी की सारी पीडीएफ, तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं इसको। ठीक है, इसमें अच्छे से इसको देख सकते हैं। ठीक है, चलिए हम देखते हैं ट्रांसपोर्ट। अब ट्रांसपोर्ट के लिए बेटा इसमें बने होते हैं क्या, चैनल। ट्रांसपोर्ट के लिए क्या बने होते हैं, सेल मेम्ब्रेन में बने होते हैं चैनल। जैसे प्रोटीन्स चैनल बना रही थी, प्रोटीन क्या कर रही थी, चैनल बना रही थी। अभी हम थोड़ा सा देखते हैं हमारी पिछली वाली इसमें, चलिए हमारा पिछला वाला डायग्राम देखते हैं। चलिए इसमें क्या होता है, क्या होता है जब मान लो कि क्या है, कार्बोहाइड्रेट, ये बाहर का एरिया है, आउटर मेम्ब्रेन, क्या है ये आउटर मेम्ब्रेन वाला पार्ट, और ये क्या है इनर मेम्ब्रेन, जो सेल के अंदर वाला भाग है। अब क्या है, पदार्थ जो है बाहर से इस कोशिका को लेना है, तो अगर कार्बोहाइड्रेट लेना है, क्या लेना है, इसको लेना है कार्बोहाइड्रेट। इस सेल को क्या चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए। तो ये कार्बोहाइड्रेट क्या करेगा बेटा, अगर उसके पास ज्यादा है, उसके पास क्या है, ऑलरेडी ज्यादा है, तो ये क्या होगा, आसानी से अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर यहाँ आने की कोशिश करेगा। अब जब यहाँ आएगा तो सामने क्या है, लिपिड है, क्या है, लिपिड है। अब लिपिड अगर है तो ये क्या करेगा, ये किस मार्ग से आएगा बेटा, ये आएगा प्रोटीन वाले मार्ग से। ये क्या आएगा, प्रोटीन वाले मार्ग से आएगा, और इस तरीके से क्या होगा, ये कार्बोहाइड्रेट अंदर की तरफ आ जाएगा। इसके बाद में क्या होगा, अगर किसको आना है, फैट को आना है, किसको आना है, फैट को लाना है। फैट अगर आना चाहता है या बाहर जाना चाहता है तो इसके बीच से आसानी से आ सकता है, क्योंकि फैट, फैट में घुलनशील तो होगा ही होगा, और ये तो पूरा का पूरा बना हुआ है किसका, फैट का, मतलब लिपिड का। लिपिड बोले तो एक प्रकार का क्या है, फैट ही है। तो कैसा होगा, यहाँ से इजीली क्या हो जाएगा, ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। ठीक है। अब अगर मान लो कि इसको क्या करना है, पानी, वाटर मॉलिक्यूल इसको क्या करना है, भेजना है। तो वाटर मॉलिक्यूल बेटा इनमें से तो जा नहीं पाएंगे, अगर ये मूवमेंट करते रहेंगे तो इनके बीच से कुछ कुछ पानी, थोड़ा थोड़ा सा पानी इनके बीच से क्या होगा, थोड़ा थोड़ा सा पानी क्या हो सकता है, जा सकता है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा। ठीक है। लेकिन चूंकि ये कैसा है, हाइड्रोफोबिक पार्ट है, बीच में हाइड्रोफोबिक है, पानी से डर लगने वाला पार्ट है, तो इसीलिए क्या होता है, इजीली पानी का ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो सकता। पानी तो है लेकिन फिर भी इजीली ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकता। तो अगर कार्बोहाइड्रेट का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो एक तरीके से निष्क्रिय हो सकता है, और अगर फैट का ट्रांसपोर्ट हो, ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो निष्क्रिय हो सकता है। लेकिन अगर इनको क्या करना है, पानी का ट्रांसपोर्ट करना है, तो क्या करना पड़ेगा, इनको ऊर्जा लगानी ही पड़ेगी। ठीक है। या फिर कैसा होगा, अगर ऊर्जा नहीं लगाना चाहता तो इनके बीच में क्या पाए जाते हैं बेटा, चैनल बनते हैं। इनके बीच में क्या पाए जाते हैं, इस तरीके से पाए जाते हैं चैनल। इस तरीके से क्या है, इनमें चैनल बने हुए हैं। और ये चैनल चूंकि क्या कर रहे हैं, यहाँ पर किसी भी प्रकार का हाइड्रोफोबिक पार्ट नहीं है, क्या नहीं है, हाइड्रोफोबिक पार्ट नहीं है, तो इसमें से क्या होगा, आसानी से H2, आसानी से क्या होगा, H2O, यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह तक, इनर से आउटर, आउटर से इनर क्या हो सकता है, ट्रांसपोर्ट हो सकता है, बाहर से अंदर, अंदर से बाहर इनका पानी का परिवहन हो सकता है। ठीक है। कब, जब इसको निष्क्रिय परिवहन करना होगा तब। अगर बहुत ज्यादा मात्रा में है इसके पास में तो इसको क्या करना पड़ेगा, पंप के द्वारा, सॉरी चैनल के द्वारा ये क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, कुछ चैनल बने होते हैं इस सेल मेम्ब्रेन में ट्रांसपोर्टेशन के लिए। ठीक है, क्या बने होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन के लिए इनके बीच में चैनल बने होते हैं। तो देखते हैं कि ये चैनल कौन से कौन से होते हैं। चलिए, तो ये चैनल होते हैं बेटा, जैसे कि मैंने बोला कि वाटर मॉलिक्यूल को क्या करना है, क्या करना है वाटर मॉलिक्यूल को, वाटर मॉलिक्यूल को क्या करना है, इधर से उधर भी जाना है, आउटर से इनर, इनर से आउटर, मतलब ट्रांसपोर्ट करना है, परिवहन करना है किसका, वाटर मॉलिक्यूल का। अगर वाटर मॉलिक्यूल का परिवहन करना है तो इसके लिए जो चैनल होता है बेटा, इसके लिए जो चैनल होता है उसको बोला जाता है एक्वापोरिन चैनल। क्या होता है, एक्वापोरिन, एक्वापोरिन किसके लिए, पानी के लिए, ठीक है। अब ये चाहे सक्रिय हो चाहे निष्क्रिय हो, ठीक है, निष्क्रिय परिवहन के, सक्रिय परिवहन के लिए भी क्या होगा, चैनल बना होगा, इसमें बाहर पंप के माध्यम से क्या कर जाए, किया जाएगा, क्या किया जाएगा, पदार्थों का आवागमन किया जाएगा, ठीक है। अगर मान लो ऊर्जा नहीं लग रही है तो पानी अगर नॉर्मली जाना है तो भी इससे किससे जाएगा, ये चैनल के माध्यम से चला जाएगा। फिर बेटा अगर किसका ट्रांसपोर्ट करना है, हार्मोन्स का ट्रांसपोर्टेशन करना है, तो हार्मोन और ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन तो बेटा सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू हो जाएगा। सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू मतलब निष्क्रिय परिवहन कैसे हो जाएगा, निष्क्रिय परिवहन मतलब डिफ्यूजन मतलब होता है क्या, विसरण के द्वारा। हार्मोन भी कैसे हो जाएंगे, विसरण के द्वारा ही आवागमन कर सकते हैं। ऑक्सीजन गैस कर सकती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस करती है विसरण के द्वारा। क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी विसरण के द्वारा ही कहाँ तक, सेल मेम्ब्रेन से आर पार जा सकती है। जो हम ऑक्सीजन ले रहे हैं वो सेल तक जा रही है, सेल से कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, ये हो किसकी वजह से रहा है, गैसों का एक्सचेंज विसरण के द्वारा ही हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर क्या बात हो रही है, ये तो क्या हो रहा है, एक तरीके का परासरण। क्या हो रहा है, परासरण हो रहा है। क्या हो रहा है, परासरण हो रहा है। अब बेटा अगर आयंस, जैसे मान लो हम बात कर रहे हैं किसकी, सोडियम आयन या पोटेशियम आयन या क्लोरीन आयन, इनकी बात कर रहे हैं। अगर आयन का ट्रांसपोर्टेशन करना है बेटा तो इसके लिए होते हैं गेटेड आयन चैनल। क्या होते हैं, गेटेड आयन चैनल होते हैं। ये एक एक चैनल को बिल्कुल नोट करते हुए चलना है, ये आपके पीएनएसटी के लिए और नीट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कई बार पूछा जाता है पीएनएसटी और नीट में, जो बच्चे पीएनएसटी या नीट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा। दो से तीन क्वेश्चन तो आपके सेल स्ट्रक्चर से आते ही आते हैं, ठीक। तो ये क्या होता है, नेक्स्ट चैनल है आपका क्या, आयन गेटेड चैनल। फिर क्या होता है, फिर क्या होता है, एक होता है एंटीपोर्टर, मतलब कि एक दूसरे के अपोजिट जाने वाला। एक मतलब कि क्या हुआ, एक इधर से आ रहा है, एक इधर से जा रहा है, एक इधर से आ रहा है, एक इधर से जा रहा है। ये है एंटीपोर्टेड चैनल। क्या है ये, एंटीपोर्टेड चैनल। किसी भी पदार्थ के आवागमन के लिए एक का आना दूसरे का जाना। जैसे कि, जैसे कि क्या होता है बेटा, हमारे सेल के अंदर पोटेशियम आयन की सांद्रता बहुत होती है और सेल के बाहर क्या हो गया, मान लो सोडियम आयन। तो अगर मान लो इसका कॉन्सेंट्रेशन या सांद्रता हमको बना के रखना है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन या सांद्रता हमको क्या करना है, बना के रखना है, क्योंकि हमारे शरीर में बेटा जो तंत्रिका तंत्र होता है ये सोडियम और पोटेशियम आयन के बेस पे काम करता है।
ठीक है, हमारे शरीर में जो हार्ट होता है, हार्ट भी सोडियम और पोटेशियम आयन के बेस पे काम करता है। किस तरीके से काम करता है जब हम इसको पढ़ेंगे तब आपको डिटेल में बताऊंगी कि किस तरीके से सोडियम पोटेशियम आयन हमारे हार्ट में और नर्व सिस्टम में, मतलब तंत्रिका तंत्र में काम करते हैं। तो क्या होता है, सोडियम पोटेशियम आयन बेटा अगर ट्रांसपोर्ट करना है इनका तो क्या करना पड़ता है, अगर सोडियम आयन बाहर है, यहाँ पर क्या है, सोडियम आयन की सांद्रता ज्यादा है, यहाँ पर क्या है, सोडियम आयन ज्यादा है और इधर क्या है, पोटेशियम आयन ज्यादा है। ठीक, अगर सोडियम आयन अंदर आ रहा है, किसी भी सिग्नल के लिए सोडियम आयन अंदर आ रहा है तो पोटेशियम आयन को बाहर जाना ही पड़ेगा, पोटेशियम आयन को बाहर जाना ही पड़ेगा कॉन्सेंट्रेशन या सांद्रता को मेंटेन रखने के लिए। कभी भी ऐसा ऐसा नहीं होगा, ये लेवल में रहना चाहिए इनकी सांद्रता। ठीक है, किसकी, सोडियम और पोटेशियम की, तभी सारी की सारी क्रियाशीलता जो हमारे शरीर की क्रियाएं हैं वो मेंटेन बनी रहती हैं। ठीक, तो ये क्या होता है बेटा, एंटीपोर्टर चैनल, मतलब एक दूसरे के अपोजिट। ठीक, फिर उसके बाद आता है सिम्पोर्टर चैनल। सिम्पोर्टर चैनल में क्या होगा, एक ही साइड, मतलब दो चैनल होंगे, दो चैनल एक ही साइड क्या कर रहे हैं, परिवहन कर रहे हैं, एक ही साइड पोर्ट कर रहे हैं, तो क्या कहलाएगा ये, सिम्पोर्टर चैनल। क्या कहलाएगा, सिम्पोर्टर चैनल। ठीक, कार्बोहाइड्रेट नॉर्मली आ जाएगा, फैट नॉर्मली आ जाएगा, जाना किसको था, अब प्रोटीन है तो प्रोटीन चैनल से आ जाएगा। लेकिन मुख्य रूप से आयंस के लिए क्या चाहिए था बेटा, चैनल चाहिए थे, तो आयन के लिए जो चैनल थे वो ion gated, gated ion channel हुए। अगर मान लो दोनों एक दूसरे के अपोजिट कोई भी आयन जाना चाहते हैं, जैसे सोडियम पोटेशियम आयन, तो इनके लिए क्या है, एंटीपोर्टर। अगर एक ही साइड जाना है तो उसके लिए क्या है, एक ही साइड अगर किन्हीं पदार्थों को जाना है तो उसके लिए क्या है, सिम्पोर्टर चैनल। क्या है, सिम्पोर्टर चैनल है। दो पदार्थ एक ही साइड में अंदर की तरफ ही जा रहे हैं या बाहर की तरफ ही जा रहे हैं, उनके लिए क्या है, सिम्पोर्टर चैनल है। और अगर पानी का परिवहन करना है तो पानी के परिवहन के लिए क्या है, एक्वापोरिन चैनल है। और अगर हार्मोन या ऑक्सीजन है तो ये तो क्या हो जाता है, सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा क्या हो जाता है, इनका परिवहन हो जाता है। ठीक है, तो चैनल जो है हमारे, I hope कि आपको क्लियर हुए होंगे कौन से कौन से चैनल होते हैं और ये किस तरीके से काम करते हैं। डिफ्यूजन में कौन सी बेटा, पानी के अलावा जो भी चीजें होंगी, हार्मोन हो गया, गैसेज हो गया, तो ये सारी चीजें कैसी हो जाएंगी बेटा, विसरण के द्वारा चली जाएंगी। पानी का आवागमन कैसे होगा बेटा, परासरण के द्वारा होगा। अगर निष्क्रिय परिवहन करना है, सॉरी सक्रिय परिवहन करना है जहां ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो वहां लगाया जाता है क्या, सोडियम पोटेशियम पंप। और ये सोडियम पोटेशियम पंप लगाने की जरूरत तब पड़ेगी जब मान लो मान लो ये क्या है, आपका एक चैनल है। क्या है, एक चैनल है। तो यहाँ से अगर कोई आयन आना चाहता है तो यहाँ पर बैठा हुआ है क्या गार्ड, क्या बैठा हुआ है, यहाँ बैठा हुआ है एक गार्ड। ये गार्ड बोलता है, जैसे कि एक बहुत ही बोलना चाहिए, एक क्या बोल सकते हैं, दरबारी। एक राजा के दरबार में क्या होता है, एक दरबारी होता है। दरबारी किसी भी व्यक्ति को ऐसे ही नहीं जाने देगा। ऐसा होता है कि कोई भी जाओ, कोई भी जाओ, ऐसा नहीं होता है। क्या होता है, किसी भी व्यक्ति को बिना अपॉइंटमेंट के वो अंदर नहीं आने देता। सेम सेम किसमें होता है, हमारी सेल मेम्ब्रेन में ऊपर की तरफ बैठा हुआ है क्या गार्ड, और ये गार्ड किसी भी चीज को अंदर आने जाने से रोकता है। यहाँ पर अब अगर किसी पदार्थ को क्या करना है, आवागमन करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको जबरदस्ती करना पड़ेगा, यहाँ लगाना पड़ेगा क्या, पंप लगाना पड़ेगा, तब जाके क्या होगा, तब जाके क्या होगा, यहाँ से पदार्थ जो है वो आवागमन कर सकते हैं। ठीक है, I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा, चीज़ें समझ में आ रही होंगी कैसे ये काम कर रही है और कैसे सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर होता है। ठीक है बेटा, तो ये हुए हमारे कुछ चैनल्स। अब बेटा इसकी सेल मेम्ब्रेन की हम कुछ बात कर लेते हैं। सेल मेम्ब्रेन की कुछ फंक्शन, पहला फंक्शन तो हमने देख लिया, क्या होता है पहला फंक्शन, हम बात कर रहे हैं किसकी, फंक्शन की। तो पहला फंक्शन क्या होता है बेटा, परिवहन करना। क्या, परिवहन, दो प्रकार का परिवहन देखे। दूसरा फंक्शन होता है क्या इनका, आवरण प्रदान करना। क्या, आवरण प्रदान करना, आवरण प्रदान कर रहे हैं। तीसरा होता है बेटा प्रचलन में मदद करना। किसमें मदद करना, प्रचलन में मदद करना, प्रचलन में मदद करना। अब प्रचलन में मदद करने की बात आती है, किसमें, प्रचलन में मदद करने की बात आती है, तो अमीबा एक ऐसा जीव है जो कैसा होता है, उसके पास में कोई लोकोमोटिव ऑर्गन नहीं होता है। क्या नहीं होता, कोई भी लोकोमोटिव ऑर्गन नहीं होता है। ये केवल कैसा करता है, ये केवल इसके अंदर जो भरा हुआ है क्या, साइटोप्लाज्म। इसके अंदर क्या भरा हुआ है, इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म भरा हुआ है, इसके अंदर क्या भरा हुआ है, इसके अंदर भरा हुआ है क्या, साइटोप्लाज्म। इसके अंदर क्या है, साइटोप्लाज्म भरा हुआ है। ये साइटोप्लाज्म बेटा मूवमेंट करते हुए चलता है। ये साइटोप्लाज्म क्या करता है, आगे की तरफ मूवमेंट करते हुए चलता है। जैसे जैसे ये मूवमेंट करते हुए चलेगा, आपको पता है सेल मेम्ब्रेन भी कैसी होती है, लिक्विड के जैसे होती है, बहते हुए चलती है। तो जैसे जैसे साइटोप्लाज्म आगे की तरफ बढ़ता है बेटा, ये अमीबा भी क्या होता है, आगे की तरफ बढ़ने लगता है। तो सेल मेम्ब्रेन में तरलता होती है, तरल होती है ये, इसीलिए तो क्या करती है, ये आसानी से किसी भी साइड क्या कर सकती है, बह सकती है। मान लो ये ऐसा है, अभी अगर ऐसा चलेगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, आगे की तरफ साइटोप्लाज्म बढ़ते हुए चल रहा है, तो ये भी क्या होगा, आगे की तरफ बढ़ते हुए चलेगा। सोचो कि सेल मेम्ब्रेन कितनी इजीली स्मूथली क्या कर सक रही है, मूवमेंट कर सक रही है। ठीक, नेक्स्ट फंक्शन होता है बेटा क्या, नेक्स्ट फ़ंक्शन होता है चौथा, अपशिष्ट पदार्थों के बाहर निकालने के लिए। अपशिष्ट पदार्थों का निर्गमन, पदार्थों का बाहर निकलना, बाहर निकालना। अब क्या होता है हमारे सेल के अंदर जितने भी अपशिष्ट है, जैसे कि मान लो ये एक कोशिकी कोशिका है, क्या है, एक कोशिकी जीव है, इसके अंदर बहुत सारे अपशिष्ट पदार्थ बनते होंगे। ये क्या कर रहे हैं, बहुत सारे अपशिष्ट पदार्थ बनते होंगे, तो ये अपशिष्ट पदार्थों को भी क्या करता है, इस सेल मेम्ब्रेन के द्वारा बाहर निकालता है। एक कोशिकी जीव जितने भी होते हैं, ठीक है, तो एक कोशिकी जीव हो चाहे बहुकोशिकी जीव हो, सभी में अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के लिए क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है। तो अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है कौन, सेल मेम्ब्रेन। पांचवा होता है बेटा अंतर्ग्रहण। क्या होता है, अंतर्ग्रहण, मतलब भोजन खाने में, भोजन में। अमीबा कैसा करता है, अमीबा बेटा क्या करता है, ये अमीबा क्या करेगा, मान लो कि यहाँ पर क्या है, कुछ खाना रखा हुआ है, यहाँ पर क्या है, खाना रखा हुआ है, और ये क्या है, चलते चलते जा रहा है, ये क्या है, चलते चलते जा रहा है। जब ये चलते चलते जा रहा है तो इसको दिखा सामने खाना, तो ये क्या करेगा, इसके चारों तरफ इस तरीके से क्या बना लेगा, आवरण बना लेगा, इस तरीके से पूरा चारों तरफ घेर लिया जाएगा और इसको क्या ले लिया, अंदर ले लिया, सेल मेम्ब्रेन के द्वारा ही घेर लिया और उसको क्या ले लिया, अंदर ले लिया। यही क्या कहलाता है, अंतर्ग्रहण कहलाता है। ठीक है, तो अंतर्ग्रहण में भी मदद कौन कर रहा है, आपकी सेल मेम्ब्रेन मदद कर रही है। ठीक है, परिवहन में, आवरण प्रदान करने में, प्रचलन करने में मदद करती है, अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करती है, अंतर्ग्रहण में मदद करती है। ठीक है, अब देखते हैं इसकी कुछ विशेषताएं। किसकी, सेल मेम्ब्रेन की। सेल मेम्ब्रेन की कुछ विशेषताएं, विशेषताओं की बात कर रहे हैं बेटा, विशेषताओं की बात कर रहे हैं। तो सेल मेम्ब्रेन कैसी होती है, सेल मेम्ब्रेन की क्या विशेषता है, तो ये कैसी होती है, अर्धपारगम्य होती है। कैसी होती है, अर्ध पारगम्य, मतलब कि सेमी परमिएबल। कैसी होती है, सेमी परमिएबल, परमिएबल। और दूसरी होती है क्या इसकी खास विशेषता की ये कैसी होती है, चयनात्मक पारगम्य होती है। चयनात्मक पारगम्य मतलब selective permeable, selective permeable, selective सेलेक्टिव परमिएबल। सेलेक्टिव परमिएबल होती है और अर्धपारगम्य, मतलब अर्धपारगम्य और चयनात्मक पारगम्य होती है। ये कैसे अर्धपारगम्य और चयनात्मक पारगम्य होती है? अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, दो कोशिकाओं की। किसकी बात कर रहे हैं हम? दो कोशिकाओं की बात कर रहे हैं। दो कोशिकाओं की बात करते हैं, एक ये कोशिका है, एक ये कोशिका है। ये क्या कर रही है? पदार्थों का आवागमन करना चाहते हैं। अर्धपारगम्य का मतलब होता है बेटा, अर्धपारगम्य का क्या मतलब होता है कि ये केवल जो जितना पदार्थ होगा, कितना, जितना पदार्थ होगा वो पूरा का पूरा इसको नहीं देगी। मान लो इसको किसकी जरूरत है? कार्बोहाइड्रेट की जरूरत है। किसको? दूसरी वाली सेल को किसकी जरूरत है? कार्बोहाइड्रेट की जरूरत है। तो ये अपना कार्बोहाइड्रेट पूरा पूरा नहीं देगी। ऐसा नहीं कि सेल मेम्ब्रेन के अंदर से सेल मेम्ब्रेन को पार करके पूरा का पूरा कार्बोहाइड्रेट उसको जरूरत है करके पूरा का पूरा कार्बोहाइड्रेट दूसरी कोशिका को चला जाए, ऐसा कभी भी नहीं होगा। क्या होगा? इसको जितनी जरूरत है, इसको जरूरत के बाद में जो बचने वाला कार्बोहाइड्रेट है ये इसको क्या कर देगा? दे देगा। तो ये हो गई अर्धपारगम्य। चयनात्मक पारगम्य का मतलब क्या हुआ बेटा? यहाँ पर क्या है? कार्बोहाइड्रेट भी है, यहाँ पर प्रोटीन भी है, यहाँ फैट भी है, यहाँ पर वाटर भी है। लेकिन ये क्या करेगा? इन सब में से केवल इसको कार्बोहाइड्रेट की जरूरत है तो केवल कार्बोहाइड्रेट को ही जाने देगा, बाकी चीजों को जाने नहीं देगा। मतलब क्या हुआ? इसमें चुनने की क्षमता होती है। किसकी क्षमता होती है? चुनने की क्षमता होती है। ये चयन करके जिस पदार्थ की जरूरत है अगली कोशिका को, उसको वहां उसी पदार्थ को ही ट्रांसपोर्ट करेगा, दूसरे पदार्थ को ट्रांसपोर्ट नहीं होने देगा। ठीक है, अर्धपारगम्य का मतलब हुआ कि जिसको इसको जरूरत के बाद में जितना पदार्थ बचा हुआ है वो अगली कोशिका को देगा, और जिसकी जरूरत है वही पदार्थ जो है अगली कोशिका तक जाएगा। ये क्या कहलाएगा? चयनात्मक पारगम्य। मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि पूरी पारगम्य हो कि जा भाई जा भाई जा भाई, तू भी जा तू भी जा तू भी जा तू भी जा, जरूरत है तो ऐसा नहीं होगा। अपना पहले सोच के बाकी बचा हुआ क्या करती है वो दूसरी कोशिका को देती है, वो भी जिसकी जरूरत होगी। ठीक है बेटा, इस तरीके से क्या होती है हमारी जो सेल मेम्ब्रेन थी उसका स्ट्रक्चर, उसके फंक्शन और उसके जो पोर्स थे किस तरीके से उसमें से ट्रांसपोर्ट हो रहा था पदार्थों का, ये हमने देखा। I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा, सारी चीज़ें वन बाय वन आपको क्लियर हो रही होंगी, हर पॉइंट क्लियर हो रहा होगा। और अगर आपको सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं, सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं और ऐसा लग रहा है कि आपके लिए क्या है यूज़फुल है, तो आपको लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलना है।
लाइक करना है अगर पसंद आ रही है आप लोगों को तो, और जिसको ज़रूरत है बेटा उसको तक, उस तक शेयर भी करना है आपको। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। क्या करना है, अगर ऐसे ही वीडियो आपको कंटिन्यू चाहिए, सेल हमारा अभी स्टार्ट है, फोर्थ लेक्चर है हमारा, सारे कोशिकांगों के बारे में पढ़ने वाले हैं हम लोग। अगर आपको आपको चाहिए कि हमको ऐसे ही जो वीडियोस हैं वो मिलते रहे और इसका नोटिफिकेशन मिले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, ठीक है बेटा, आज की क्लास हम यहीं पर विराम विराम देते हैं। इसके बाद में हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे बाकी के कोशिकांगों के बारे में जो हमारे पास बचे हुए हैं। तो आज की क्लास यहीं पर ख़त्म करके यहीं पर ख़त्म करते हैं। ठीक है, bye bye, take care, have a nice day, thank you. पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय।